हर हर मारते जब हम प्रभवान शिव की कृपा प्राप करते हैं, तो अमारा जीवन सुन्दर और अनन्द में हो जाता है। बोलेना प्रभवान शिव के इस नाम पर उप्योग, उनके सरल और सानुबूती वरे सुवाव को दर्शाने के लिए किया गया है। वे अपने भगतों पर अपनी कृपा बरसाते हैं और उन्हें शान्ति, सुख और संतोष की अनुबूती करवाते हैं। अगवान शिव की लिलाओं में ही सभी रहस्यत और गुप बाते चीती हैं। शिव की लिलाएं उनकी अद्वितियता, शक्ति और दया को प्रकर करती हैं और उनके भक्तों को मान दर्शब करती हैं। इसलिए भक्त विश्वास करते हैं कि सभी समस्याओं और परिशानियों का समधान अगवान शिव की लिलाओं में ही चुपावता है। अगवान शिव की महिमा अत्यंत, अद्वितिय और अनन्त हैं। उनके फावन चर्णों में ही मोक्ष की प्राप्ती सम्मा हुए। शिव शंकत की भक्ती और पूजा से भक्त आत्मिक उर्जा को प्राप्त करते हैं और अपने जीवन को मोक्ष की और प्रेगित करते हैं। भगवान शिव की पूजा और भक्ती से वनुष्य की सभी चाएं और अबिलाचाएं पुरी बुजाती हैं। अगवान शिर्व की प्रिपा और अश्रुवात से भग्त, पार्मार्थिक, सुक, सम्रुद्री और शांतिक राप करता है। हर हर मुध्यों का उप्योग अगवान शिर्व की महिमा को मान्यता और समर्थन के रूपने किया जाता है। बगवान शिव के आशिर्वाद से हम जीवन की हर उश्पिल से निकलने की शक्ति प्राप करते हुँ उनका आशिर्वाद हमें समर्थ्य, साहस और उत्सा देता है ताकि हम समस्याओं का सामना कर सकें और उन्हें परास्त कर सकें बगवान शिव के आशिर्वाद में हमारी संजीवनी शक्ती और रेणा होती है बगवान शिव की पूजा और उनके नाम का चाफ करने से हमारे जीवन में आनंद का अनुबह होता है शिव की पूजा से हम आत्मिक शांती, सुक और आनंद को राप करते हैं बगवान शिव का ध्वान फिरने से हमारा मन चांस होता है और हम जीवन के सभी पवलों में अनल्द का अनुबोर करते हैं। बगवान शिव की भप्ति करने से हमारे जीवन में शुक्षांती और मंगल की राप्ति होती है। बगवान शिव की क्रिपा और आश्रवात से हमारे जीवन में सम्रुद्धी और खुश्यां आती है। इसलिए उनकी बगति में लगने से अमारे जीवन सम्रुद्धी से भर जाता है। बगवान शिव की पूजा और उनके ध्यां से हमारे मन में शांती और सम्रुद्धी की बावना उत्परवती है। उनकी पूजा करने से हम आत्मिक संतुलन को प्राप्त करते हैं। और अपने जीवन में समुरूद्धी की प्राप्ती कि लिए दिशा प्राक्त करते हैं। इसलिए प्रवान्षिव की पूजा हमें आग्वान्षिव कि नाम का चाथ करने से हमारे मन में प्रेम और उजह की भावनाक उत्फर होती है। उनके नाम का चाप हमें आत्मी संबंध में समुरुद्धी के लिए वेवित करता है और हमें अपने जीवन में हर शिक्त में शक्ति प्रदान करता है। इसलिए अगवान शिर्फ की नाम का चाप करना हमें आजित्मिक और भौतिक शक्ति की प्राप्ति में बदद करता है। अगवान शिर्फ की बक्ति और पूजा से अमारे जीवन में आने वाली हर संगर्ष और मुश्किले असानिस से हल हो जाती है। उनकी बक्ति में लगकर हम आत्मा को साकार करते हैं और समस्त संद्वों को दोर करते हैं। इसलिए अगवान शिर्फ की बक्ति में जीवन में तिर्था, शांती और समधान की प्राप्ति में बदद करती हैं। बग्वान शिर्फ की क्रिपा से सभी कार संभव हो जाते हैं। उनके क्रिपा से हमें सपलता की प्राप्ति समस्त संद्वों का निवारन और जीवन में सुप और शांती की प्राप्ति होती हैं। इसलिए बग्वान शिर्फ की क्रिपा पर आशा और विश्वास करना हमें स संपोर्ण कार्योग और टटनाव की मूल है। उनकी लिलाओं और अद्वितियता वही संसार का सारा नाटक चिपा है। अगों अन्शिवक लिलाएं कि मार्जन से हमें जीवन की अंगिनत सिक्षाएं क्राप्त होती हैं। और हम उनके माद दर्शन में अपने जीवन को समृत्री और सम्कूर्ण साक्योग ले जाते हैं। दोस्तों आज की इस वीड़ों में हमने बताया है कि मादेव जी की भक्ती से हमें क्या प्राप्त हो सकता है। और हम क्या प्राप्त कर सकते हूँ। हम चाहते हैं हमारे सभी माद्यव भक्त माद्यव जी की पूजा करें और उनकी जो इच्छाएं हैं वो पूरी खर्सकति हैं तो हम आशा करते हैं दोस्तों इस वीडियो में आपने कुछ जरूर अच्छा देखा सुना और सीखा हुजा कि हम माद्यव की पूजा करकी क्या प्राक्त कर सकते हैं तो दोस्तों आप सभी से निवेदर हैं कि अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है और वीडियो से आपने कुछ भी सीखा है तो आप एक लाइक जरूर कीजेगा वीडियो को और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा ताकि हम आपके लिए नए देख वीडियो ला सकते और बेल नोटिफिकेशन जरूर ओन कीजेगा ताकि आप सभी लोग हमारे नए वीडियो से अपडेट रहेंगे तो मिज़ते हैं दोस्तों अगने वीडियो में लब तक्तिने ओम नमस्त्रिवाय हर हर माते स्वेश श्रिवाय नमस्त्रियाम झाल